शंकु के परिच्छेद। किसी शंक्वाकार सतह को एक समतल द्वारा परिच्छेदित करने से प्राप्त वक्रों को शंकव यानी कॉनिक सेक्शन कहते हैं। हम जानते हैं कि शंकु एक सतह या एक ठोस आकृति है, जिसे एक रेखा गुजार कर बनाया जाता है, जिसमें रेखा हमेशा एक समतल को प्रतिच्छेदित करती है, जिसे नियता कहते हैं, और जिन स्थिर बिंदुओं से होकर गुजरती है, उन्हें शीर्ष कहते हैं। अब हम एक लंब वृत्तीय शंकु के विभिन्न परिच्छेदों की चर्चा करेंगे। एक लंब वृत्तीय शंकु का एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद, जो कि उसके आधार के समानांतर होता है, वृत्त कहलाता है। एक लंब वृत्तीय शंकु एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद, जो कि शंकु की जनक के समानांतर होता है, परवलय कहलाता है। एक लंब वृत्तीय शंकु एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद, जो कि किसी भी जनक के समानांतर नहीं होता और न ही शंकु के अक्ष के लंबवत और न ही समानांतर होता है, दीर्घवृत्त कहलाता है। एक लंब वृत्तीय शंकु एक समतल द्वारा प्राप्त परिच्छेद, जो कि शंकु के अक्ष के समानांतर होता है, अतिपरवलय कहलाता है।